Navratri का दिन देवी माँ के भक्तों के लिए बेहद खास दिन होता है। Navratri का तीसरा दिन मां चंद्रघंटा को समर्पित है। मां चंद्रघंटा दुर्गा का तीसरा रूप है। मान्यता है कि मां अपने भक्तों को शांत और सुख समृद्धि प्रदान करती है। Navratri के तीसरे दिन विधि विधान से मां चंद्रघंटा की पूजा करने से आपके आत्मविश्वास में इजाफा होता है। आइए ऐसे में जानते हैं कि Navratri के तीसरे दिन की पूजा विधि, भोग, आरती और जानते हैं कि माँ का नाम कैसे और क्यों चंद्रघंटा पड़ा। माँ चंद्रघंटा का ये स्वरूप बेहद ही सुंदर, मोहक, अलौकिक, कल्याणकारी और शांतिदायक है। माता चंद्रघंटा के माथे पर घंटे के आकार का अर्ध चंद्रमा विराजमान है, जिस कारण इन्हें चंद्रघंटा के नाम से जाना जाता है। ऐसी मान्यता है कि माँ अपने भक्तों से प्रसन्न होकर उन्हें शांति और सुख समृद्धि प्रदान करती है। इनके शरीर का रंग स्वर्ण के समान सुनहरा चमकीला है। इनके दस हाथ हैं, जिनके द्वारा माता ने विभिन्न अस्त्र शस्त्र धारण किए हुए हैं। इनका वाहन शेर है। इनके घंटे की भयानक ध्वनि से दानव दैत्य आदि भयभीत रहते हैं और देवता मनुष्य सुखी रहते हैं। माँ चंद्रघंटा देवी पार्वती का विवाहित रूप है। शिवजी से विवाह करने के बाद माँ ने अपने मस्तक पर अर्ध चंद्र सजाना शुरू कर दिया था, इसीलिए माँ पार्वती को माँ चंद्रघंटा के नाम से भी जाना जाता है। कथा के अनुसार माँ दुर्गा का पहला रूप माँ शैलपुत्री और दूसरा माँ ब्रह्मचारिणी स्वरूप, जो भगवान शंकर को प्राप्त करने के लिए माना जाता है। जब माँ ब्रह्मचारिणी भगवान शंकर को पति रूप में प्राप्त कर लेती है, तब वो आदिशक्ति के रूप में प्रकट होती है और चंद्रघंटा बन जाती है। माँ दुर्गा ने माँ चंद्रघंटा का अवतार तब लिया था जब संसार में दैत्यों का आतंक बढ़ने लगा था और महिषासुर स्वर्ग लोक पर राज करने की इच्छा पूरी करने के लिए देवताओं से भयंकर युद्ध कर रहा था। साथ ही जब देवी सती ने अपने शरीर को यज्ञ अग्नि में जला दिया था, तब उसके पश्चात उन्होंने पर्वतराज हिमालय के घर में पूर्ण जन्म लिया। पार्वती भगवान शिव से शादी करना चाहती थी, जिसके लिए उन्होंने घोर तपस्या की। तपस्या से खुश होकर भगवान शंकर ने पार्वती के साथ शादी रचाई, लेकिन जब शिवजी अघोरियों के साथ देवी पार्वती को अपने साथ ले जाने के लिए पहुंचे, तो शिव के इस रूप को देखकर उनके माता-पिता और अतिथिगण भयभीत हो गए और पार्वती की मां मैना देवी तो डर से मूर्छित ही हो गई। इन सबको देखकर देवी पार्वती ने चंद्रघंटा का रूप भी धारण किया और भगवान शिव के पास पहुंच गई, जिसके बाद माता पार्वती के कहने पर भगवान शिव एक राजकुमार के रूप में प्रकट हुए। फिर शिव पार्वती का विवाह संपन्न हुआ। इसीलिए Navratri में तीसरे दिन मां चंद्रघंटा की पूजा की जाती है।
Navratri में माँ दुर्गा के नौ रूपों को अलग अलग तरह के भोग चढ़ाए जाते हैं। माना जाता है कि माँ चंद्रघंटा को खीर बहुत पसंद है, इसीलिए माँ को केसर या साबूदाने की खीर का भोग लगा सकते हैं। माँ चंद्रघंटा को पंचामृत भी अत्यंत प्रिय है, इसीलिए भक्त माँ को पंचामृत का भी भोग लगा सकते हैं। साथ ही माँ के भोग में मिश्री जरूर रखें और पेड़े का भोग भी लगा सकते हैं। माँ चंद्रमा घंटा की पूजा के दौरान भक्तों को गोल्डन, लाल या फिर भूरा रंग का वस्त्र पहनना चाहिए। माँ चंद्रघंटा आपके पूरे परिवार पर कृपा बनाए रखती है, आपके सुख समृद्धि और सेहत में वृद्धि होती है। साथ ही ये भी मान्यता है कि माँ चंद्रघंटा की कथा का पाठ करने से शरीर के सभी रोग और कष्ट दूर हो जाते हैं। तो दोस्तों, ये थी कहानी माँ दुर्गा के तीसरे रूप चंद्रघंटा की। Navratri में माता के नौ रूपों की कथा को जानने के लिए हमारे चैनल The Karma को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। धन्यवाद।